थोड़ा ये तस्वीर दिखाइए। ओहो ये सड़ गई है। ये तो बिल्कुल अ, इसको तो तुरंत डॉक्टर बुलाना चाहिए, दिखाना चाहिए। ये दिखाइए ये कई दिनों से यही पड़ी थी। आप देखिए ये तस्वीर देखकर आपको अंदाज़ा लगेगा कि ये कई दिनों से पड़ी थी, इसको कीड़े तक पड़ गए हैं। और अगर ये देखिए इसकी देखभाल खड़ा नहीं हो पा रही है। अगर इसकी देखभाल हुई होती तो ये सोचिए अच्छे जानवरों में इसकी गिनती होती। इसका जो कद है, जो इसकी बनावट है, ये काफ़ी सुंदर दिखती। लेकिन स्थिति ये है कि ये कई दिनों से यहाँ ऐसे गिरी हुई है। बताइए धूप में भी और रात के समय भी ये कीड़े पड़ चुके हैं इसको। अब इससे ज़्यादा मैं तस्वीर क्या दिखाऊं। अभी हम डिस्ट्रिक्ट mau के सौनी में हैं। सौनी की ये गौशाला है और गौशाला की मैं तस्वीर दिखा रहा हूँ तो आपके जहन में तमाम तस्वीरें भी चल रही होंगी। ये देखिए उधर जो स्वस्थ जानवर हैं वो भोजन के लिए खड़े हैं, लेकिन एक जानवर इसकी तस्वीर आप दिखाइए, ये गाय है और सोचिए कि ये कितनी कमज़ोर हो चुकी है। शायद समय से यहाँ इनके लिए भोजन ना उपलब्ध होता हो, ये इतनी कमज़ोर हो चुकी है और मुझे लग रहा है प्यासी भी है। मौके पर आकर हम लोगों ने प्रधान को फ़ोन किया, प्रधान को यहाँ बुलाया गया है, लेकिन सोचने की बात यह है कि अभी तक कोई डॉक्टर आया नहीं। ये काफ़ी लंबे समय से होंगी, शायद कल से हो, परसों से हो, इस तरह से गिरी हैं। तो अभी तक डॉक्टर आया क्यों नहीं? कल से, परसों से या सुबह से ही अगर इनकी ये अवस्था है तो सुबह से अब तक डॉक्टर आया क्यों नहीं? सरकार गौशाला के नाम पर जो बड़े-बड़े पैकेज दे रही है, मैं यूँ कहूँ तो लोकल जो ये बिचौलिया हैं, चाहे प्रधान का नाम ले लूँ या विभागीय लोग हैं, इनके कम कमीशन खोरी के वजह से इस तरह की तस्वीरें सामने आती हैं। अभी मैं इसी गौशाला में उधर कोने के साइड में आप जाएंगे तो दो तीन गाय गाय थी, उनको मिट्टी दे दी गई है, उनको आ, मिट्टी में अंदर कर दिया गया है। अभी आ, ये देखिए पानी लेकर आ रहे हैं, ये सफाई कर्मी है, इनकी ड्यूटी लगी है, लेकिन ये क्या करेंगे? जब इनको व्यवस्था मिलेगी तब तो ये इन लोगों की देख रेख कर पाएंगे। चार पांच लोग हैं, अब ये भी प्रधान को फ़ोन किए थे लेकिन अभी तक प्रधान की उपस्थिति नहीं हो पाई है। इस तरह की तस्वीर। और एक बात मैं और आपको बता दूं, मार्च का महीना है, गर्मी अब अपने चरम सीमा पर पहुंचने को है और यहाँ एक हैंडपंप है। सोचिए कि थोड़ा ये तस्वीर दिखाइए। ओहो ये सड़ गई है, ये तो बिल्कुल इसको तो तुरंत डॉक्टर बुलाना चाहिए, दिखाना चाहिए। ये दिखाइए, ये कई दिनों से यही पड़ी थी। आप देखिए ये तस्वीर देखकर आपको अंदाज़ा लगेगा कि ये कई दिनों से पड़ी थी, इसको कीड़े तक पड़ गए हैं। और अगर ये देखिए इसकी देखभाल खड़ा नहीं हो पा रही है। अगर इसकी देखभाल हुई होती तो ये सोचिए अच्छे जानवरों में इसकी गिनती होती। इसका जो कद है, जो इसकी बनावट है, ये काफ़ी सुंदर दिखती, लेकिन स्थिति ये है कि ये कई दिनों से यहाँ ऐसे गिरी हुई है। बताइए, धूप में भी और रात के समय भी ये कीड़े पड़ चुके हैं इसको। अब इससे ज़्यादा मैं तस्वीर क्या दिखाऊं, थोड़ा सा इधर आइए। मार्च का महीना है, समरसेबुल जैसी व्यवस्था यहाँ होनी चाहिए कि पानी की कम से कम समस्या ना हो जानवरों को। ये हैंडपंप से लोग काम चला रहे हैं और ये क्या करेगा, ये जहाँ पचास जानवर हैं ये तो पानी हिट हो जाएगा। आप इसमें पानी रखकर पिला भी नहीं सकते। अगर आप इसके इसका पानी पिलाएंगे तो जानवर फिर बीमार पड़ेंगे। ये बताइए, इसकी कोई कैपेसिटी ही नहीं है, जहाँ पचास जानवर हो आप इसमें रख के पानी कैसे पिला सकते हैं। तो ये तो बहुत यहाँ का जो है सिस्टम बहुत लाचार है। तीन गांवों को उधर मिट्टी में अभी दफनाया गया है। एक गाय की मैं तस्वीर दिखाया आपको। इधर की जो गाय हैं देखिए, अगर इनको भोजन मिलता समय से तो ये का इनकी हड्डियां नहीं दिखती। थोड़ा सा और आगे हो जाइए, मैं कैमरामैन से कहूँगा कि इस तस्वीर को दिखाएं। अगर इनको समय से चारा मिलता, जो पैसे यहाँ उपलब्ध कराए जाते हैं सरकार के द्वारा, जो विभाग के द्वारा, वो पैसे अगर बिना कमी, कमीशन खोरी किए यहाँ लाए जाते तो इनकी हड्डियाँ नहीं दिखती। ये भी कल परसों किसी और का नंबर आएगा, कोई और तड़पेगी, कोई और मरे मरेगी, क्योंकि यहाँ पानी पीने की भी उचित व्यवस्था नहीं है। इस तस्वीर को देखकर यहाँ के प्रधान और इस विभाग के जो अधिकारी हैं उनको संज्ञान लेने की ज़रूरत है। और गौ को लोग माता बोलते हैं, गौ माँ है, माँ समान हम लोग पूजते हैं, तो इनकी रक्षा करना हमारा कर्तव्य है। जो यहाँ ड्यूटी कर रहे हैं उनके देख उनके सामने ये दम तोड़ रही हैं, वो भी पाप के भागी बन रहे हैं। बाकी ये सौनी गौशाला से मेरा प्रयास कैसा रहा आप कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। बाकी अगले किसी वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।